नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मनीषा डिंडोरिया। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आपको बता दूं, बड़ी खबर यह है कि रूस के NSA Nikolay Patrushev ने भारत के NSA अजीत डोभाल से मुलाकात की है। आपको बता दें कि रूस के राष्ट्रपति पुतिन और भारत के प्रधानमंत्री पीएम narendra modi में फोन पर बातचीत हुई थी, जिस पर उन्होंने अफगानिस्तान पर हुए तालिबानी कब्जे पर बातचीत की थी। इसी के तहत रूस के जो NSA हैं वो यहाँ पर अजित डोभाल से मुलाकात कर रहे हैं। दिल्ली में बैठक हुई है, इन सब चीज़ों की चर्चा हुई है। इसमें जिस तरीके से तालिबान में भी मंत्रिमंडल बनाया गया है उसमें सभी आतंकवादियों को शामिल किया गया है। तो जो तालिबान सरकार अफगानिस्तान में बनाई गई है उसमें अब आईएसआई के जितने भी एजेंट, जितने भी आतंकवादी हैं उन सभी को शामिल किया गया है। और अब ये जो बैठक है रूस और भारत की, उसी को देखते हुए हो रही है, जिससे कि जो आतंकवादी हमले होते हैं, जितने भी आईएसआई के एजेंट हैं जिनका पाकिस्तान से संबंध है और पाकिस्तान का पूरा पूरा समर्थन तालिबान को यहाँ पर मिलता हुआ नजर आ रहा है। आपको बता दें कि पंजशीर में जितने भी हमले हुए हैं उसमें पाकिस्तान के एजेंट जो आईएसआई आतंकवादी है उनका पूरा पूरा हाथ रहा है। उन्होंने तालिबानी जितने भी आतंकवादी है उनका साथ दिया है और अफगानिस्तान के सैनिकों पर हमला करते आए हैं। तालिबान का जो संबंध है वो सीधा सीधा आतंकी संगठनों से है। जब taliban afghanistan पर 15 अगस्त को कब्जा कर रहा था तब लश्कर तैयबा और जैश ए मोहम्मद जैसे बड़े आतंकी वहां पर पेट्रोलिंग कर रहे थे। आपको बता दूं कि जो तालिबान का मंत्रिमंडल है उसमें जो पांच चेहरे हैं वो यूएन द्वारा, पांचों के पांचों मंत्री यूएन द्वारा आतंकी घोषित किए गए हैं। उनमें प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, गृह मंत्री और रक्षा मंत्री तक शामिल है। तो आप इससे समझ सकते हैं कि तालिबान के जो हालात हैं अब और कितने ज्यादा बिगड़ने वाले हैं। जो तालिबानी आतंकवादियों का कब्जा हो गया अफगानिस्तान में, और जितने भी ये बड़े-बड़े मंत्री हैं इनके मंत्रिमंडल में जो शामिल किए गए हैं सबको यूएन द्वारा आतंकी घोषित किया गया है। बड़े-बड़े आतंकवादियों को यहाँ बड़े-बड़े पद्धति दी गई है तालिबान सरकार में। अब जो अफगानिस्तान में लोगों का जो हल्ला बोल हो रहा है वो पाकिस्तान के खिलाफ भी हो रहा है। अफगानिस्तान में तालिबान के खिलाफ तो लोग प्रदर्शन कर ही रहे हैं, साथ ही साथ पाकिस्तान के खिलाफ भी नारेबाजी हो रही है, क्योंकि वहां के जो अफगानिस्तान के लोग हैं वो समझ चुके हैं कि पाकिस्तान का पूरा पूरा समर्थन यहाँ पर तालिबानी आतंकवादियों को मिल रहा है। आ, आ, पाकिस्तान की जो आईएसआई एजेंसी है, जो ये संगठन है, आतंकवादी संगठन, ये पूरा एक अपना कब्जा जमाना चाहता है तालिबानियों पर और चाहता है कि अफगानिस्तान में जो तालिबानी सरकार है वो आईएसआई संगठन के तहत चले, उनके कहने पर चले और आईएसआई का दबदबा तालिबानियों पर बना रहे। इसी के तहत आईएसआई ने जिस जिसका नाम लिया तालिबानियों ने आंख बंद कर कर उसे मंत्रिमंडल में शामिल कर दिया है। और ये जो नाम मंत्रिमंडल में शामिल हुए हैं वो बड़े-बड़े आतंकवादी रहे हैं आईएसआई संगठन में ही। अभी जो रूस के NSA ने अजीत डोभाल से मुलाकात की है, इसका जो एक रीज़न ये भी था कि जिस तरीके से 2011 में अमेरिका में हमला हुआ था तालिबानी आतंकवादियों द्वारा, इस तरीके के हमले अब फिर से ना हो और फिर से तबाही ना मचे, तो रूस और भारत को एक साथ बैठकर बातचीत करने की ज़रूरत है, सोचने की ज़रूरत है कि तालिबानियों को किस तरीके से काबू में लाया जाए। जिस तरीके से पाकिस्तान से पूरा पूरा समर्थन यहाँ पर तालिबानियों को मिलता नजर आ रहा है, दोनों एकजुट होकर सरकार चलाने की कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान जो कि अपना देश नहीं संभाल पा रहा है, लेकिन उसकी नजरें हमेशा दूसरे देशों पर रहती है, दूसरे देशों पर कैसे हमला किया जाए। ये जो आईएसआई के जितने भी आतंकवादी पाकिस्तान ने पाले हुए हैं, इनको उन्होंने तालिबान में शरण अब दे दी है। वहां पर ये लोग अपना ही एक अलग एजेंडा सेट करके बैठे हैं कि किसी भी तरीके से अफगानिस्तान में जो तालिबानी कब्जा हो गया है उस पर ये नजर गड़ाए बैठे हैं और अपने तरीके से अब तालिबान सरकार चलाने की सोच रहे हैं। तो पाकिस्तान में बैठे ये आईएसआई अब अफगानिस्तान से तालिबानी सरकार चलाएंगे। तो इसी को देखते हुए भारत सरकार और रूस ने बैठकर बातचीत की है, जिससे कि अब सोच विचार किया जा सके और इन तालिबानियों पर रोकथाम लगाई जा सके कि अगर कोई आतंकी हमला हुआ तो उनको बख्शा नहीं जाएगा और सख्त से सख्त कदम उठाए जाएंगे। इसी चीज को लेकर ये बैठक हो रही है। आपको मैं बता दूं कि आईएसआई का जो चीफ है उसने काबुल में डेरा जमा लिया है। पंजशीर में वो बड़े-बड़े हमले करवा रहा है अफगानिस्तानी सेनाओं पर। आईएसआई चीफ चाहता है कि अब आईएसआई संगठन से ही तालिबान सरकार चलती रहे। तो इस तरीके से ये लोग अपना एक जो जोर है वहां पर जमाना चाहते हैं, जिससे कि देखा जा सकता है आने वाले टाइम में अगर ऐसे ही चलता रहा और इन पर ध्यान नहीं दिया गया तो ये आसपास के देशों पर भी हमले कर सकते हैं, जिस तरीके से अमेरिका में हमला किया गया था। तो इन पर रोक लगाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो खतरा अगर सबसे ज़्यादा जो नुकसान है ये पहुंचा सकते हैं भारत को, क्योंकि हमेशा से ही ये जो आईएसआई के आतंकवादी हैं और अब ये जो तालिबानी आतंकवादी है मिलकर भारत पर हमला कर सकते हैं या उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं। तो इसी को देखते हुए मोदी सरकार, बीजेपी सरकार जो है वो सख्ती में है और इस पर बातचीत कर रही है कि कैसे भी करके इन पर सख्ती की जाए। पाकिस्तानियों की फितरत आप यही देख लीजिए कि आईएसआई और पाकिस्तानी सेना ने मिलकर पंजशीर पर हमला किया है और तालिबानियों की मदद की है। पंजशीर से जितने भी अफगानिस्तान के सैनिक हैं जो अपने देश को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, उन पर पाकिस्तान के सेना पूरी तरीके से हमला कर रही है और साथ में आईएसआई के आतंकवादी भी मिले हुए हैं। तो वहां पर जो अफगानिस्तान की सेना है पंजशीर में पूरी तरीके से वो पुरजोर कोशिश कर रही है इन लोगों को रोकने की। वहीं अफगानिस्तान की सेना कामयाब भी हो रही है इन पर काबू पाने के लिए, तभी तालिबान ने जो है घुटने टेक लिए हैं तालिबान के जितने भी सेना है, जितने भी उनके सैनिक है अफगानिस्तान के सैनिकों के आगे, और तालिबान के जो लोग हैं उन्होंने अफगानिस्तान के सैनिकों को ऑफर दिया है कि आप हमारी सेना में शामिल हो जाए। तो यहाँ से घबराहट देखी जा सकती है इन तालिबानी आतंकवादियों की कि ये लोग घबरा गए हैं अफगानिस्तान की सेना से और चाहते हैं कि अफगानिस्तान के जो सैनिक है वो उनके टीम में शामिल हो जाए और उनके लिए काम करे। आपको बता दूं कि जो तालिबानी आतंकवादी है इनका जो कहर है वो पूरे अफगानिस्तान पर देखा जा सकता है। पंजशीर पर ये लगातार हमले कर रहे हैं। आईएसआई का जो चीफ है काबुल में बैठकर पंजशीर में हमला करवा रहा है। उसी उन्हीं के कहने पर ही ये सारे जितने भी हमले हैं वो काबुल हो, पंजशीर हो या फिर पूरे अफगानिस्तान में हो, एक के बाद एक हमला किया जा रहा है। इसी के डर से अफगानिस्तान की जो महिलाएं हैं वो सड़कों पर निकल गई है, पुरजोर तरीके से कोशिश कर रही हैं, नारेबाजी कर रही हैं पाकिस्तान के खिलाफ और तालिबान के खिलाफ कि किसी भी तरीके से ये तालिबानी जो कब्जा अफगानिस्तान पर हुआ है उसको हटा दिया जाए। तालिबान भी पूरी कोशिश कर रहा है कि किसी भी तरीके से महिलाओं को अपने समर्थन में लिया जाए और अफगानिस्तान के लोगों को समझाने की भी कोशिश कर रहा है कि वो उनके लिए काम करेगा। लेकिन जो अफगानिस्तान के लोग हैं बहुत ज़्यादा डरे सहमे हैं, वो इन तालिबानियों की बातों में नहीं आना चाहता है, क्योंकि आज से जो 20 साल पहले इन्होंने कहर ढाया था अफगानिस्तान पर वो आज भी लोग भुला नहीं पाए हैं। इसलिए जो महिलाएं हैं वो डरी हुई हैं और ये नहीं चाहती हैं कि तालिबान का कब्जा हो और तालिबानी सरकार अफगानिस्तान में बने, क्योंकि तालिबानी सरकार अगर बन जाती है तो इतने बड़े-बड़े आतंकवादी उस सरकार में हैं तो इन महिलाओं को या बच्चों को या वहां के लोगों को इंसाफ कौन देगा, क्योंकि ये लोग तो खुद ही बड़े-बड़े हमले करते हैं, विस्फोट करते हैं और इतना ज़्यादा तबाही मचाते हैं कि अफगानिस्तान के लोगों का जो विश्वास है इन पर बिल्कुल नहीं है। अफगानिस्तान के लोग इन पर विश्वास ही नहीं करना चाहते हैं, इसलिए नारेबाजी खूब की जा रही है, धरना प्रदर्शन हो रहा है, लोग मार्च निकाल रहे हैं अफगानिस्तान में तालिबानी आतंकवादियों के खिलाफ और पाकिस्तान के खिलाफ भी हल्ला बोला जा रहा है। तो आपका इस पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। धन्यवाद।